नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह और आप देख रहे हैं संस्कृति PCS यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं UP RO ARO की जो PYQ सीरीज चल रही थी इसी के संदर्भ में, और इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम डिस्कस करेंगे RO/ARO का वर्ष 2016 का जो पेपर हुआ था उसके भूगोल खंड के अंतर्गत, यानी कि भारत एवं विश्व के भूगोल और प्राकृतिक संसाधन और इसी के साथ जो जनसंख्या नगरीकरण के जो प्रश्न हैं उनकी चर्चा आज के इस डिस्कशन सेशन में हम करेंगे। तो अब बढ़ते हैं और देखते हैं कि प्रश्न कौन से हैं। तो पहला प्रश्न है, भारतीय वन सर्वेक्षण के रिपोर्ट के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि ये कह रहा है सर्वाधिक प्रतिशत वाला वन क्षेत्र, क्योंकि ये वन क्षेत्र नहीं कह रहा है बल्कि प्रतिशत वन क्षेत्र कह रहा है। और विकल्प है मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा मिजोरम राज्य, क्योंकि क्या है कि भारत में सर्वाधिक अगर प्रतिशत वन क्षेत्र की बात करें तो इन राज्यों में सबसे अधिक वन क्षेत्र कहाँ पर है, वो है मिजोरम। और इसी से संबंधित अगर कुछ रिलेटेड जो facts हो सकते हैं, जो तथ्य हो सकते हैं, उनकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले ये हमें देखना है कि आखिर ये जो रिपोर्ट्स हैं ये कब से प्रकाशित हो रही है। तो ये रिपोर्ट्स वर्ष उन्नीस सौ सतासी से प्रकाशित हो रही है, यानी पहला इसका सर्वेक्षण 1987 में प्रकाशित हुआ। और अभी अगर हम बात करें तो क्या है कि अभी तक का जो आंकड़ा है वो वर्ष 2021 का है। नया आंकड़ा जारी होने वाला है, लेकिन जब तक नया डेटा नहीं आता है हम वर्ष 2021 के आंकड़ों को ही पढ़ेंगे, समझेंगे, या अगर कोई एग्ज़ाम अभी तक हो रहा है तो उसी के आधार पर उसके उत्तर का चुनाव करेंगे। अब कुछ अन्य बातों की अगर चर्चा करें तो जो वर्ष 2021 में भारत का वन स्थिति रिपोर्ट है, यानी India state of forest report ISFR है, ये इसका सत्रहवां रिपोर्ट है, यानी इससे पहले सोलह रिपोर्ट प्रकाशित की जा चुकी थी और ये क्या है, सत्रहवें नंबर का रिपोर्ट है। और बात करें तो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन जो मंत्रालय होता है वो क्या करता है, इसको जारी करता है। और इसके संदर्भ में क्या है कि ये दो वर्ष के अंतराल पे प्रकाशित किया जाता है। और इसमें अगर सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले प्रतिशत के आधार पर अगर राज्यों की हम बात करें तो शुरू के यानी टॉप अगर फाइव की हम बात करें तो सबसे अधिक या पहले नंबर पे कौन सा राज्य है, वो मिजोरम है। और यहाँ पर जो वन आवरण का प्रतिशत है वो 84.53% है।
दूसरे स्थान पे कौन सा राज्य है तो वो है अरुणाचल प्रदेश, तीसरे पे मेघालय, चौथे पे मणिपुर और पांचवें पे नागालैंड। आप देख रहे होंगे कि ये सारे कहाँ के राज्य हैं, तो भारत के पूर्वोत्तर राज्य हैं। तो ये भी ध्यान देने वाली बात है। और इसी में अगर आपका प्रश्न पूछ दे कि भारत के सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य कौन से हैं, तो अगर टॉप थ्री या टॉप फोर की बात करें तो जो मध्य प्रदेश राज्य है, यहाँ पर क्या है कि सर्वाधिक वन क्षेत्र है, यानी यहाँ पर क्या है कि जो वनाच्छादित क्षेत्र है उसका क्षेत्रफल भारत के जो राज्य हैं उनमें सबसे अधिक है। दूसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश है, तीसरे पे छत्तीसगढ़ है। तो आपका अमूमन क्या है कि तीन या चार राज्य ही पूछता है और ये अंतर आपको ध्यान देना है कि प्रतिशत आधार पे पूछ रहा है या कुल आवरण क्षेत्र पूछ रहा है। इसी के साथ अगर कुछ अन्य बातों की चर्चा करें तो वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 पिछले दो वर्षों में देश के कुल वन यानी टोटल फॉरेस्ट और जो वृक्षों से भरे क्षेत्र हैं उनमें लगभग 2261 वर्ग किलोमीटर वन आवरण क्षेत्र की वृद्धि हुई है। तो हो सकता है कि ये भी आपसे पूछ ले। दूसरी बात कि वन क्षेत्र में अधिकतम बढ़ोतरी करने वाले जो राज्य हैं उनमें पहला स्थान आता है आंध्र प्रदेश का, दूसरा तेलंगाना राज्य है और तीसरा उड़ीसा राज्य है। तो ये महत्वपूर्ण आपके लिए हो सकता है। और जो सत्रह राज्य हैं या जो केंद्र शासित क्षेत्र हैं उनका क्या है कि 33 प्रतिशत से अधिक जो भौगोलिक क्षेत्र है वो क्या है कि वनों से आच्छादित है, कवर्ड है। और इसी के साथ क्या है कि अगर india में कुल कार्बन स्टॉक की बात करें तो वो है 79.4 टन। ये क्या हुई है कि भारत में इतने टन की बढ़ोतरी हुई है। और साथ ही क्या है कि लगभग बहत्तर सौ चार मिलियन टन होने का अनुमान है। तो वर्तमान में अगर भारत में कुल कार्बन स्टॉक की अगर हम बात करें तो वो कितना है, बहत्तर जीरो मिलियन टन है, ठीक है। और अभी हाल ही में जो पिछला रिपोर्ट्स आया है उसमें क्या है कि लगभग 79.4 मिलियन टन कार्बन स्टॉक बढ़ा है। और अगर सामान्य तौर पे कार्बन स्टॉक की बात करें तो वह वनावरण क्षेत्र जो इतना क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब की है, वही क्या है कि वो कार्बन स्टॉक है। इसमें क्या है कि अकार्बनिक और कार्बनिक दोनों को सम्मिलित किया गया है। दूसरी अगर बात करें तो भारत में देश के कुल जो मैंग्रोव क्षेत्र हैं वो क्या है, लगभग चार हज़ार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर है। और इसमें क्या है कि इस जो सेशन है यानी जो 2021 का रिपोर्ट्स आया था, इसके पहले दो वर्ष के अंतराल पे जो क्षेत्र में वृद्धि हुई है वो हुई है सत्रह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र, यानी सत्रह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र का जो मैंग्रोव वनस्पति वाला क्षेत्र है इतना बढ़ गया है। तो ये सारे आंकड़े आपको ध्यान देने होंगे और यहाँ से प्रश्न प्रत्येक वर्ष कोई ना कोई आपको वन सर्वेक्षण रिपोर्ट से पूछी जाती है। अब अगला प्रश्न ले लेते हैं। प्रश्न है, अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल Geography में जेई स्पेंसर और डब्ल्यू एल थॉमस ने विश्व को कितने सांस्कृतिक विश्व प्रदेशों में विभाजित किया है? तो ये क्या है कि आप जब Geography पढ़ते हैं उसमें अगर भूगोल का विकास और उससे संबंधित जो कौन से सिद्धांत दिए गए हैं, प्रतिपादित किए गए हैं, उन्हीं में से इनका नाम आता है। और जब हम क्या है कि सांस्कृतिक भूगोल पढ़ते हैं उनमें इनका महत्वपूर्ण योगदान है और इन्होंने क्या है कि सांस्कृतिक प्रदेश से संबंधित कुछ बातें कही, कुछ सिद्धांत प्रतिपादित किए और विश्व में क्या है कि कल्चरल जो रीजन होते हैं उनको टोटल ग्यारह क्षेत्रों में वर्गीकृत किया। तो ये इसी से संबंधित प्रश्न है। अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो कह रहा है पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी किए गए Indian state of forest report 2015 के अनुसार भारत के पूरे भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित है। जैसे हमने बोला पिछला प्रश्न आया था उसमें इस प्रश्न का क्या है कि हमने कंपैरिजन कर दिया था और आपको बता भी दिया था कि कैसे आपको इसको समझना है। तो अगर बात करेंगे तो ये जो आंकड़ा है वो 24.16 है। ये क्या कह रहा है कि पूरे भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित है। तो ये क्या है कि 24.16 है। इसी से संबंधित जो आंकड़े दिए गए हैं कि Indian state of forest report 2015 के अनुसार भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 24.16% क्या था कि वनों और पेड़ों से आच्छादित था। लेकिन क्या है कि हमने बताया कि हर दो वर्ष के बाद ये रिपोर्ट फिर से आ जाती है। तो अभी क्या है कि वर्ष 2015 के बाद जो इस समय रिपोर्ट्स चल रही है वो वर्ष 2021 की चल रही है और वर्ष 21 के अनुरूप आपका क्वेश्चन आएगा। तो इसमें क्या है कि देश में जो कुल वन आच्छादन है वो इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है, यानी 21.71% है। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा।
अगला अगर कुछ आंकड़े की बात करें तो कुल वनावरण एवं वृक्षावरण कुल भौगोलिक क्षेत्र का क्या है, चौबीस दशमलव छः दो है। ठीक है, तो इस तरह से क्या है कि ये दोनों आंकड़े आपके तुलनात्मक हैं, इनको ध्यान रखना है। और अगर बात कर लें कि वर्ष 2019 की जो रिपोर्ट थी उसकी तुलना में 2021 की रिपोर्ट में वन आवरण में कितने की वृद्धि हुई है, तो वो लगभग 2261 वर्ग किलोमीटर वन आवरण की वृद्धि हो चुकी है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न दे रहा है एक तरफ फसल क्रॉप्स और दूसरी तरफ उससे संबंधित कौन सी प्रजातियां, उसकी वैरायटी कौन है। जैसे आप जब मानसून सत्र या जो भी अलग अलग हमारे यहाँ रबी खरीफ जायद फसलें हैं, उसमें क्या है कि जब उनके बुआई का समय आता है तो मार्केट में क्या है कि प्रत्येक फसल की अलग अलग वैरायटी शॉप पे अवेलेबल होती है और उसमें हम चुनाव करते हैं कि कौन सी वैरायटी बेहतर है। तो उसी से संबंधित ये प्रश्न है। कह रहा है धान, उसके सामने गोविंद दिया है, गेहूं, अरहर, मटर। तो देखिए इसमें क्या है कि इसमें तो आपको मिलाना पड़ेगा कि आखिर कौन सा विकल्प सही है। ये ऐसे प्रश्न तभी आप सही कर पाएंगे जब इसके सभी facts आपको आते हों, क्योंकि ये पूरी तरह से फैक्चुअल है, इसमें समझाने जैसी कोई चीज़ नहीं। अगर आप पहले से पढ़े हैं तो आप इसके उत्तर दे सकते हैं। जैसे अगर हम इनसे संबंधित कुछ प्रमुख डेटा की बात करें तो धान की प्रजातियों में गोविंद और शुष्क सम्राट प्रमुख हैं, और ऐसे ही मटर में प्रकाश जो प्रजाति है, अरहर में पारस है, धान में शुष्क सम्राट है। तो इस तरह से क्या है कि बहुत सारी अलग अलग वैरायटी हैं फसलों की। ये आपको एक बार जो भारत का कृषि मंत्रालय है उसके द्वारा कुछ आंकड़े दिए गए हैं, उनकी साइट्स पे ये मिल जाएंगे। जैसे गेहूं की कई प्रजातियां हैं, जैसे पूर्वा, ऊर्जा, कौशाम्बी, पूसा, पूसा तृप्ति, पूसा गोल्ड। तो ये क्या है कि ये आपको एक बार देख लेना है। ऐसे डेटा आधारित जो प्रश्न पूछते हैं उनको लास्ट में जो आर्थिकी या इस तरह की जो डेटा आधारित जो मैनुअल जारी किए जाते हैं उनसे एक बार नोट डाउन कर लेना है। अब प्रश्न संख्या पाँच देख लेते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से किस जिले में मार मृदा पाई जाती है। अब ये चार विकल्प दे रहा है, कानपुर, प्रतापगढ़, सीतापुर और झांसी। अब ऐसे प्रश्न को हल करने के लिए पहले तो आपको जानना पड़ेगा कि आखिर ये मार सॉइल होता क्या है, क्योंकि अभी तक तो हमने क्या है कि मार सॉइल का नाम सुना ही नहीं था। हमने अभी तक काली मिट्टी, पीली मिट्टी, जलोढ़क मिट्टी, पीट मृदा, लेटराइट मृदा, मरुस्थली मृदा, ये नाम सुने थे। ये नई मृदा कहाँ से आ गई? तो देखिए ये क्या है कि एक अस्थानी मृदा है। ये क्या है, एक अस्थानी मृदा है, लोकल सॉइल है। और यह एक तरह की क्या है कि ब्लैक सॉइल है।
काली मृदा है, जिसको क्षेत्रीय स्तर पे क्या है कि मार मृदा कहते हैं। अगर इसके बारे में हम थोड़ा सा और जानने का प्रयास करें तो देखिए, जो बुंदेलखंड क्षेत्र है, जो यूपी का बुंदेलखंड क्षेत्र है, इसमें मूल रूप से कुछ क्षेत्र या कुछ डिस्ट्रिक्ट आते हैं। उनमें अगर हम बात करेंगे तो प्रमुख रूप से झांसी, जालौन और इसी के साथ क्या है कि हमीरपुर, बांदा, ललितपुर ये सारे आते हैं। अगर बात करें तो हमीरपुर, ललितपुर और बांदा ये सारे जिले क्या है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में आते हैं। और यहाँ पर मुख्य रूप से क्या है कि झांसी, जालौन, बांदा वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर क्या है कि दो प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं। यहाँ पर एक काली मृदा पाई जाती है और दूसरी लाल मृदा, ठीक है, ब्लैक सॉइल और दूसरी रेड सॉइल। यहाँ पर जो ब्लैक सॉइल है इसके दो प्रकार हैं। अगर इनको थोड़ा सा डिटेल में हम देख लेते हैं, ठीक है, तो जो बुंदेलखंड है इस पूरे क्षेत्र में क्या है कि आपकी काली मृदा, ब्लैक सॉइल और दूसरी लाल मृदा, मिट्टी या मृदा कुछ भी कहिए, रेड सॉइल। और ये जो काली मृदा है इसके दो प्रकार यहाँ पाए जाते हैं। पहले को बोलते हैं काबर और दूसरे को मार। इसके यहाँ दो वैरायटी मिलते हैं, पहले को काबर और दूसरे को मार मृदा। और ऐसे ही जो रेड है इसके भी क्या है कि यहाँ पर राखर और परवा दो प्रकार के मिलते हैं, राकर और परवा, ठीक है। तो यहाँ पर काली मिट्टी के दो प्रकार हैं, काबर और मार। और मूल रूप से अगर इस मृदा की विशेषता की बात करें तो क्या है कि जो मार मृदा की हमारी जो हमारा प्रश्न है तो ये क्या है कि इसके जो जल धारण की क्षमता होती है, जो जल धारण क्षमता होती है वो अधिक होती है। और इस कारण से क्या है कि इसका जो उत्पादन क्षमता है, उत्पादन क्षमता है वो यहाँ की अन्य मिट्टियों से क्या है, अधिक है। और ये मूल रूप से क्या है कि यूपी के जो पश्चिमी ज़िले हैं, यूपी के जो पश्चिमी ज़िले हैं वहाँ इस मृदा का विस्तार है। और अगर बात करें कि इसमें मूल रूप से अगर कौन से तत्व पाए जाते हैं, अगर इस मृदा में कौन से तत्वों की प्रधानता होती है, तो आप देखेंगे कि जो मार मृदा है इसमें आयरन, सिलिका और इसी के साथ आप देखेंगे कि एल्युमिनियम भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो ये भी आने वाले समय में पूछ सकता है कि जो मार मृदा है इसमें किस प्रकार के तत्वों की उपलब्धता अधिक होती है। और इसी में अगर हम बात करें तो इसकी उपयोगिता मौसम के अनुरूप अधिक कम होती रहती है। जैसे वर्षा के सीजन में, यानी बरसात के समय क्या है कि जब बरसात होती है तो उस समय ये मृदा क्या हो जाती है, चिपचिपी हो जाती है और इस कारण से ये कृषि योग्य उतना उपयोगी नहीं है। और दूसरी अगर हम बात करें कि राकर और जो परवा है, ये क्या है कि बुंदेलखंड में जो लाल मिट्टी पाई जाती है उसी के एक स्थानीय रूप है। और अगर इन मृदाओं की बात करें तो इनकी जल धारण जो क्षमता है वो क्या है कि वो कम है और इस कारण से हम देखेंगे तो इसकी उत्पादकता, इसकी जो प्रोडक्टिविटी है, जो उत्पादकता है वो भी कम हो जाती है। और इस कारण से ये जो पूरा क्षेत्र है यहाँ पर मूल रूप से क्या है कि कुछ फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें जैसे वृक्ष, वृक्ष में अगर अमरूद का पेड़ है, बेर का पेड़ है, अनार का पेड़ है, आंवला है, तो ऐसे क्या है कि वृक्ष यहाँ बड़े स्तर पे उगाए जाते हैं। तो आपने समझ लिया कि आखिर जो मार मृदा है वो किससे संबंधित है। तो इसको आपको देख लेना होगा कि जो मार मृदा है वो मूल रूप से किस जिले से संबंधित है, तो वो झांसी से है, क्योंकि झांसी बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है और वहीं पर मार मृदा का विकास है जो एक प्रकार की काली मृदा का स्थानीय रूप है। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत जो शुद्ध क्षेत्रफल है वो कितना है। ठीक है, ये प्रश्न आपके सामने दे रहा है। तो लेटेस्ट जो आंकड़ा है उसके अनुरूप ये क्षेत्र क्या है कि लगभग 14 करोड़ हेक्टेयर है। तो ये भी डेटा क्या है कि आपको एग्रीकल्चर जो मिनिस्ट्री है उसके डेटा से देखना होगा। और मूल रूप से क्या है कि भारत में जो फसलों की बुआई होती है उसके अंतर्गत जो शुद्ध क्षेत्रफल है वो 14 है और बुआई के अंतर्गत जो शुद्ध क्षेत्रफल कहना हम चाह रहे हैं या जो प्रश्न में पूछ रहा है, इसका मीनिंग क्या है कि जो फसलें हैं, जो बगीचे हैं, जो बोए गए कुल क्षेत्र हैं, उनका जो क्षेत्रफल है उसी को शुद्ध बोया गया क्षेत्र हम मान रहे हैं। तो ये इससे संबंधित आंकड़ा है। एक और तथ्य है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2018 के अनुसार कृषि के तहत भारत की कुल भूमि का लगभग 141.4 मिलियन हेक्टेयर शुद्ध बोवाई क्षेत्र का लगभग क्या है कि तिहत्तर दशमलव दो मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र अभी भी असिंचित और वर्षा पर आधारित है। तो टोटल क्षेत्र का कितना ऐसा क्षेत्र है जो अभी भी क्या है कि असिंचित है, यानी वहाँ पर सिंचाई के साधनों का विकास नहीं हो पाया, यानी वहाँ इरिगेशन से संबंधित समस्याएं हैं, यानी अभी भी सरकार के स्तर पर वहाँ इरिगेशन पॉलिसी सही ढंग से क्या है वहाँ इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई है। तो ये इससे संबंधित कुछ तथ्य थे। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस कण का व्यास यानी इसका डायामीटर 0.002 मिलीमीटर से कम है। पहला कह रहा है मृत्तिका यानी क्ले, दूसरा गाद, महीन बालू और इनमें से कोई नहीं। ये आपके सामने प्रश्न दे रहा है और इसका जो उत्तर होगा वो होगा मृत्तिका, जिसको क्ले हम बोलते हैं। अब इसी से संबंधित कुछ प्रमुख बातें आपको हम समझा दे रहे हैं कि जो अलग-अलग व्यास है, जो मृदा के विभिन्न कणों से निर्माण होता है, उसमें क्या है कि कणों का जो आकार है वो अलग-अलग होता है और जो आकार होगा उसके व्यास, जैसे कोई कण है तो उसका आकार हम कैसे डिसाइड करेंगे कि आखिर वो कितना बड़ा है, तो उसके डायामीटर या व्यास से हम निर्धारित करते हैं। और इसमें जो प्रश्न था उससे संबंधित अगर आंकड़ों की बात करें तो जो क्ले होता है उसका जो व्यास होता है वो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो मिलीमीटर से भी कम होता है। और जो दूसरा है यानी कह सकते हैं कि जो सिल्ट है, गाद, ये क्या है, गाद का मतलब सिल्ट, सिल्ट का जो व्यास होता है वो 0.002 mm से लेकर 0.06 mm के बीच होता है। और जो सैंड होती है वो क्या है, वो 0.06 से लेकर 2 mm के बीच में होती है। तो ये प्रश्न से संबंधित बातें हो गई। अब कुछ इससे और रिलेटेड फैक्ट की बात करें तो जो भारतीय मानक मृदा वर्गीकरण है ये क्या करता है कि मृदा को उनके कणों के आकार और उन कणों के आकार पर क्या है कि कंकर, उपलिका, बजरी, रेत, गाद और मृत्तिका में क्या करता है, इनको क्लासिफाइड करता है, वर्गीकृत करता है। और अगर इसी के अनुरूप हम डेटा की बात करें तो जो बहुत मोटी क्या होगी, मृदा होगी, मिट्टी होगी, उसमें क्या होगा कि कंकर होगा, उपलिका होगी, और इनका क्या है, अगर आकार की व्यास करें तो जो आकार होगा वो क्या होगा, 300 एम एम से अधिक होगा, मिलीमीटर से अधिक होगा। और जो कोबल या उपलिका है इसका जो व्यास होगा कण का वो 80 से लेकर 300 मिलीमीटर होगा। ऐसे ही अगर हम बात करें बजरी, जैसे जो मोटी मृदा होती है वो क्या है कि मूल रूप से बजरी और रेत के द्वारा निर्मित होती है, और इसमें भी जो मोटे कण होंगे उनका जो आकार होगा वो 20 से 80 मिलीमीटर व्यास वाला होगा, और जो महीन होगा वो 4.75 से लेकर 20 एम एम के बीच में होगा। और ऐसे ही क्या है कि रेत के बारे में दिया गया है, और जो महीन मृदा होगी वो सिल्ट और क्ले से निर्मित होगी, और इसमें सिल्ट का जो आकार है जो आपके प्रश्न में दिया गया है उसको हमने देखा कि वो 0.002 से लेकर 0.6 या 0.75 के बीच में होता है, और जो क्ले है वो सबसे कम है, यानी 0.002 mm से भी कम होता है। तो कभी हो सकता है इनके आकार को अरेंज करने से भी संबंधित प्रश्न आपसे पूछ ले। ये हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है भारत में वन क्षेत्र का जो ह्रास है भारत के संक्रमण से प्रत्यक्षतः संबंधित रहा है, और दूसरा है कारण इसका कि वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में नकारात्मक संबंध होता है। ठीक है, ये प्रश्न आपके सामने दे रहा है और इसका उत्तर आपको खोजना है। तो ये क्या कह रहा है कि भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के संक्रमण से प्रत्यक्षतः संबंधित है, तो ये तो कथन सही है। दूसरा, वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में नकारात्मक संबंध होता है, ये भी सही है, क्योंकि वन क्षेत्र क्या है, जितना बढ़ेगा वो तभी बढ़ेगा जब जनसंख्या कम होगी, जब जनसंख्या बढ़ेगी तो वन क्षेत्र कम होगा, दोनों में क्या है, रेसिप्रोकल संबंध है। तो इस तरह से क्या है कि पहला स्टेटमेंट भी सही है और दूसरा जो कारण दिया है वो भी सही है, और पहले की ये व्याख्या भी कर रहा है। तो इस आधार पर आपका कथन भी सही, कारण भी सही और कथन का व्याख्या कारण कर रहा है, तो इस आधार पर दोनों सही हो गए। और ये क्या है कि जो कारण है वो कथन की व्याख्या कर रहा है, तो ये आपका उत्तर हो गया। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा वन, कौन सा वन का संवर्ग नहीं है? तो जो आप देखेंगे कि जो क्या है कि जो फॉरेस्ट पॉलिसी 1952 है, इसमें अगर हम देखेंगे तो मूल रूप से क्या है कि कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिसके आधार पर जो वो पॉलिसी बनी थी कि इसके अंतर्गत किनको शामिल किया जाएगा। अगर उसकी बात करें तो उसमें क्या है कि नेशनल पार्क को शामिल नहीं किया गया था, नेशनल पार्क को शामिल नहीं किया गया, तो ये विकल्प भी आपका सही हो गया। 1952 की जो फॉरेस्ट पॉलिसी थी उसके अनुसार क्या है कि वनों का जो वर्गीकरण किया गया वो संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन और वृक्ष भूमि के अंतर्गत किया गया। और इसमें क्या है कि राष्ट्रीय उद्यान को इस वर्ग के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया था, तो ये हो गया। और इसी से संबंधित क्या है कि फॉरेस्ट जो पॉलिसी है इस पर भी बहुत सारे सवाल बनते हैं और ये महत्वपूर्ण भी है क्योंकि प्रत्येक एग्जाम में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको आपको अच्छे से देखना है और इसके जो विभिन्न डेटा हैं उनको भी याद रख लेना है। ठीक है, अब अगला प्रश्न देख लेते हैं कि क्या कह रहा है कि कोयला मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2014 को निम्नलिखित राज्यों के प्रमाणित कोयला भंडार की दृष्टि से सही अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही कहने का मतलब क्या है कि कम होते, ये क्या है डिसेंडिंग आर्डर है, ये कम होते हुए क्या है कि आपको व्यवस्थित करना है। और ये क्या दिए गए हैं, ये आपके अलग-अलग राज्य दिए गए हैं जहां पर कोयला भंडार है और पूछ रहा है कि अधिक से कम वाला जो क्रम है उसको व्यवस्थित कीजिए। और दिए गए जो राज्य हैं वो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश है। तो आपको बताना है कि पहले ऐसे प्रश्न में ये कर लेना चाहिए कि सबसे अधिक भंडार किस राज्य में है। अगर ये आप पकड़ लिए तो पहला है कि आप विकल्प पकड़ने का दो विकल्प इसमें से पहचान जाएंगे। जैसे क्या है कि अगर हम इसकी बात करें, ठीक है, तो अगर आप देखेंगे तो भारत में एक झारखंड राज्य ऐसा है जहां कोयले का सबसे अधिक भंडार है। तो आपने क्या किया कि आपने झारखंड पकड़ा, अब दो विकल्प में झारखंड है, तो अब क्या करना है कि आपको देखना है कि आखिर अगला दो कौन सा है, तो वो ऑप्शन आ रहा है छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। और आप अगर पहले से ये जानते हैं कि भारत में क्या है कि झारखंड के बाद उड़ीसा दूसरे नंबर का राज्य है जहां कोयला का भंडार सबसे अधिक है, तो आप क्या कर लिया कि झारखंड एक, उड़ीसा दो, तीसरा छत्तीसगढ़ और चौथा मध्य प्रदेश। तो विकल्प आपने पकड़ लिया कि कौन सा हुआ, डी। ठीक है, इसी में क्या है कि आपको ये भी देख लेना चाहिए कि विश्व में भारत की स्थिति क्या है। ये पिछले डिस्कशन में क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। अब ये क्या है कि ये दे दिया कि भारत में जो विभिन्न राज्य हैं इनमें क्या है कि कितना कितना भंडार अवस्थित है। तो ये डेटा है, डेटा पे प्रश्न नहीं पूछता है, अमूमन इनके क्रम से संबंधित प्रश्न पूछता है। अब देखिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, प्राकृतिक संसाधन वे होते हैं जो किसी क्षेत्र में स्थित हैं तथा भविष्य में प्रयोग में लाए जा सकते हैं। तो ये तो डिफिनीशन सही है, प्राकृतिक संसाधन किसी भी क्षेत्र में अवस्थित हैं और क्या है कि वर्तमान में भी इनका उपयोग हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है तो भविष्य में उसका उपयोग होगा। दूसरी बात, किसी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन लागत पर निर्भर करता है, तो ये भी बात सही है। और इसी से संबंधित आपके विकल्प दिए गए हैं कि कौन से सही हैं, कौन से गलत हैं, और आपको ये चुनाव करना है कि कौन सा उत्तर सही होगा। तो पहले तो ये देखना है कि ये सही है कि नहीं है, ठीक है। तो आपको ये देखना होगा कि पहला स्टेटमेंट तो सही हो रहा था, तो क्या है कि ए सही है और ये दोनों विकल्प में है। अब दूसरा आपको देख लेना है कि किसी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन लागत पर निर्भर करता है, तो सेंटेंस तो सही है, लेकिन क्या है कि इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है, क्योंकि दोनों अलग-अलग बातें कह रहे हैं। तो इस आधार पर क्या होगा कि आप कह सकते हैं इसमें क्या है, आपको जो उत्तर लगाना है वो क्या है कि ए और आर दोनों तो सही हैं, किंतु क्या है कि ये इसकी सही व्याख्या नहीं करता है। ये उत्तर आपका होगा, लेकिन क्या है कि आयोग ने इसका उत्तर नहीं दिया था। ये हो सकता है कि ये विवादित प्रश्न रहा हो, तो इस कारण से क्या है कि इसके उत्तर आयोग ने नहीं दिया। लेकिन क्या है कि पहला और दूसरा दोनों सही है, लेकिन क्या है कि जो दूसरा कथन है वो पहले की व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ऊर्जा उत्पादन के निम्नलिखित साधनों पर विचार कीजिए। चार दे रहा है, जल, प्राकृतिक गैस, नाभिकीय, डीजल। इन्हें भारत में ऊर्जा उत्पादन की कुल प्रतिस्थापित क्षमता में उनके प्रतिस्थान यानी परसेंटेज के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये आपके सामने प्रश्न दे रहा है कि इनके क्या है कि परसेंटेज के अनुरूप क्या है कि इनको आपको अरेंज करना है। तो क्या होगा कि आप देखेंगे कि ये उसी क्रम में है, जैसे भारत में जल सबसे अधिक है, फिर प्राकृतिक गैस हुआ, फिर नाभिकीय, फिर डीजल। ये क्या कह रहा है कि भारत में ऊर्जा उत्पादन की कुल जो क्षमता है उनके प्रतिशत मान के अनुरूप क्या है कि अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी घटते क्रम में। तो आपको क्या करना है कि इसको व्यवस्थित करना है। तो क्या है कि सबसे अधिक जल है, वाटर है, फिर नेचुरल गैस है, फिर क्या है न्यूक्लियर है, उसके बाद डीजल है। तो ये क्रम क्या हो जाएगा, एक, दो, तीन और चार। तो ये क्या है कि ये आपका सही क्रम हुआ। अगला हम देख लेते हैं, अगर भारत में ऊर्जा उत्पादन की जो कुल प्रतिस्थापित क्षमता है, अगर वर्ष 2022 के आंकड़े की बात करें तो उसके अनुसार क्या है कि जल विद्युत जो क्षमता है वो 11.6 परसेंट है, जो गैस की क्षमता है वो 6.2 परसेंट है, जो न्यूक्लियर एनर्जी की बात करें तो उसकी क्षमता 1.7 परसेंट है और जो डीजल है वो 0.1 परसेंट है। तो इस आधार पर क्या है कि सबसे अधिक जल, दूसरे के बाद गैस, तीसरा न्यूक्लियर और चौथा डीजल। तो ये आंकड़ा था। और इसमें क्या है कि जो जीवाश्म ईंधनों का योग विद्युत में क्या है कि भारत में सबसे अधिक है और वो कितना है, वो 58.5 परसेंट है। और अगर बात करें नवीकरणीय ऊर्जा की, यानी रिन्यूएबल एनर्जी की, वो कितना है, वो 39.7 परसेंट है। तो ये कुछ आंकड़े थे। और इसी में क्या है कि अगर कुछ बड़े आंकड़ों की बात करें तो भारत में अक्षय ऊर्जा की जो स्थापित क्षमता है वो विश्व में चौथे स्थान पे है, यानी नवीकरणीय ऊर्जा। और उसमें भी अगर बात करें पवन और दूसरा सौर, इसमें भी india की जो पोजीशन है वो विश्व में चौथी है। ये पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं। और इसी से संबंधित विभिन्न आंकड़े भी हो सकते हैं, जैसे देश में क्या है कि गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों से कुल कितनी बिजली उत्पन्न होती है, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से कितनी बिजली उत्पन्न होती है, ऐसे बहुत सारे आंकड़े आपको देखने होंगे। वो क्या है कि जो इकोनॉमिक सर्वे डेटा है उससे आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक संसाधन नहीं है? पहला कह रहा है जल, शुद्ध जल, कोयला, पेट्रोलियम, मछली। तो देखिए ये जो तीन है ये क्या है, ये बायोटिक एलिमेंट है, लेकिन ये क्या है, अबायोटिक है। तो क्या हो गया, ये क्या हो गया, अजैविक संसाधन हो गया। तो उत्तर कौन सा हो गया, शुद्ध जल। अब इसी से संबंधित क्या है कि आप देख सकते हैं कि जैविक संसाधन क्या होते हैं, अजैविक संसाधन क्या होते हैं, जिसमें क्या है जीवन से संबंधित जो होगा वो जैविक संसाधन होगा। जैसे विभिन्न उदाहरण हो सकते हैं, मनुष्य, वनस्पति, वेजिटेशन, मछलियाँ, प्राणी जगत, पशुधन, जो पेट्रोलियम प्राप्त हो रहा है। और ऐसे ही क्या है कि अबायोटिक जो रिसोर्स हैं, जो अजैविक संसाधन है, जिसमें चट्टान, पर्वत, नदी, तालाब, समुद्र, धातुएं, गैसें, सूर्य का प्रकाश, ये सब क्या है, अजैविक संसाधन है। तो ये इससे संबंधित कुछ प्रमुख बातें। ऐसे ही क्या है कि इसकी वर्गीकरण को क्या है कि आप इस आधार पर भी कर सकते हैं कि ये नवीकरणीय है या अनवीकरणीय है, तो इसके वर्गीकरण को भी आपको समझना है। अगला एक प्रश्न है, स्ट्रीट लाइट क्या होता है? विकल्प है समताप मंडल का सबसे ऊपरी बैंड, दूसरा कह रहा है समताप मंडल का सबसे निचला बैंड, और सी कह रहा है अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत, और डी कह रहा है शनि का प्राकृतिक उपग्रह। तो देखिए ये क्या है, जो स्ट्रीट लाइट होता है ये क्या है कि समताप मंडल में क्या है कि स्थापित एक वायुपोत होता है। इसको थोड़ा सा चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं, ये वायुपोत है, ठीक है। मूल रूप से ये क्या होता है कि जो समताप मंडल है, स्ट्रेटोस्फीयर है, उसके निचले क्षेत्र में इसको स्थापित किया जाता है और मूल रूप से क्या करता है, ये संचार जो सिग्नल होते हैं उनको प्रसारित करता है और उनको प्रसारित करने हेतु एक अस्थायी प्लेटफॉर्म का रोल निभाता है। और इसमें भी अगर बात करेंगे तो यह वायरलेस कम्युनिकेशन नेटवर्क का निर्माण करने के लिए एक अधिक क्या है, जो आवर्तक होते हैं उनके रूप में ये कार्य करता है, यानी उनको ले ले जाने ले आने के लिए कार्य करता है। और इस तरह से अगर बात करें स्ट्रीट लाइट को, तो इसको मानव रहित हवाई वाहन के रूप में भी देखा जाता है। जैसे आप देखे होंगे कि इस तरह के बहुत सारे अलग-अलग न्यूज़ चैनल पे या समाचार पत्रों में यूएवीएस को आपको दिखाया गया होगा, या आपने किसी मूवी में या किसी समाचार में ऐसे यूएवीएस को देखा होगा। ऐसे ही क्या है कि कुछ अन्य भी हैं जिनको जो वायुपोत हैं उनको इस रूप में दिखाया जाता है। और इसका जो आविष्कार किया था वो बॉब जोन्स ने किया था। तो इस तरह से क्या है कि ये स्ट्रीट लाइट से संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य थे। अब हम बात कर लेंगे कि नील, नीली नील या कहिए या ब्लू नील, ब्लू नील नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? ठीक है, चार विकल्प दिए गए हैं, विक्टोरिया झील, ताना झील, एडवर्ड झील, एल्बर्ट झील। ये तभी आपको आएगा जब विश्व के विभिन्न क्षेत्रों का रीजनल आप क्या है मैप को अच्छे से देखे रहेंगे और वहाँ के जो विभिन्न नदियाँ हैं उनके बारे में आप ऑब्जर्व किए रहेंगे कि आखिर वो कहाँ से निकल रही है, उसका निकास कहाँ हो रहा है, उसका अपवाह क्षेत्र कहाँ है। और उसी में से क्या है कि जो नील नदी है उसके बारे में पूछ रहा है कि इनमें से कहाँ से ये निकलती है। तो ये तो आसान है अगर आप पहले से जानते हो तो क्या है कि जो ब्लू नील है यानी ये कहाँ से निकलती है, तो ये ताना झील से निकलती है। इसको थोड़ा सा मैप में आपको मैं दिखाता हूँ। अगर आप देखेंगे तो ताना झील आपको मिलेगी, कहाँ पे मिलेगी? ये इथोपिया में मिलेगी। और यहीं से क्या है कि ये जो नदी है ब्लू नील, ये निकलती है। ये देखिए, ये नील नदी है और इधर से आती है कौन सी? वाइट, यानी वाइट नील आती है और ये दोनों मिल जाती हैं और यहाँ से फिर ये नील नदी हो जाती है। ठीक है, तो ये क्या है कि ऐसे ही ये क्या है कि मिस्र से होते हुए प्रवाहित होती है। तो यही पूछ रहा है कि जो ये ताना झील है इसके बारे में पूछ रहा है, और ये तभी आपको समझ में आएगा जैसे अलग-अलग कंटिनेंट है, जैसे Asia, Europe, Africa, North America, South America या अफ्रीका, इनके सारे झीलों को, वहाँ के नदियों को जब आप देखे रहेंगे तो ऐसे प्रश्न आसानी से आप कर ले जाएंगे। तो यहाँ क्या है कि हमने देख लिया कि ब्लू नील कहाँ से निकलती है, तो ये मैप आप देखें उसी को ये क्या है टेक्स्ट दिया गया है कि ये इथोपिया जो देश है वहाँ से निकलती है और इथोपिया में क्या है कि एक ताना झील है, वहाँ से ये निकलती है और यहीं से जब आगे बढ़ती है तो ये क्या है वाइट नील से मिल जाती है और फिर आगे ये नील के रूप में क्या है मिस्र में प्रवाहित होती है। और ये क्या है कि अफ्रीका महाद्वीप की जो नील है वो सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। और इसको क्या है कि मिस्र का वरदान भी कहा जाता है, यानी जो नील नदी है इसको इजिप्ट का वरदान कहा जाता है। अब जैसे मैप आपको देखना हो तो कोई एक एग्जाम्पल हम दिखा दे रहे हैं आपको, जैसे उस कंटिनेंट का मैप उठा लीजिए, जैसे ये अफ्रीका का मैप है और यहाँ क्या करना है कि आपको विभिन्न जो नदियाँ हैं, जैसे यहाँ आपने ब्लू को मार्क किया, ब्लू वाइट नील दोनों मिलकर नील, अब ये कहाँ इनका निकास हो रहा है ये देख लीजिए। यहाँ जैसे कांगो नदी है तो आप कांगो नदी को देख लीजिए कि आखिर ये कांगो नदी क्या किसी महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा को काटती है। जैसे देखिए ये एक अक्षांश रेखा आ रही है, इसको ये काट रही है। फिर यहाँ जाम्बेजी नदी है, ये कहाँ से निकल रही है, कहाँ इसका निकास हो रहा है। फिर लिम्पोपो नदी है, ऑरेंज नदी है, फिर इधर आएंगे तो नाइजर है, सेनेगल है। तो जो महत्वपूर्ण नदियां हैं जैसे वोल्टा रिवर है, इनको क्या करिए लोकेट कर दीजिए और सारे नदियों के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको नोट कर लीजिए। ऐसे ही आउटलाइन मैप लीजिए, वहाँ बनाइए और लिख लीजिए। जैसे ये है टाना झील, तो कहाँ से निकलती है, आगे इसकी सहायक नदी कौन सी है, फिर किस नाम से ये आगे बढ़ती है, अपवाहित क्षेत्र कहाँ इसका निकास होता है। तो इस तरह से क्या है कि आप विभिन्न प्रश्नों के उत्तर ऐसे दे सकते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित सागरों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम क्या है।
मूल रूप से क्या है, इसमें दे रहा है कि कौन से सागर सबसे पूर्व है और वहीं से जैसे ईस्ट से वेस्ट, ये क्या क्या सागरों का पश्चिम से पूर्व, यानी क्या है आपको ऐसे जाना है, ये वेस्ट हुआ और ये ईस्ट हुआ, तो पूरब से कहाँ, पश्चिम से कहाँ जाना है, पूरब की तरफ, और आपको देखना है कि कौन सा विकल्प सही है। तो आप देखेंगे कि जो भूमध्य सागर है ये सबसे पश्चिम है, उसके बाद आपको काला सागर, फिर कैस्पियन सागर और फिर अरब सागर मिलेगा। ये कैसे सही है ये जानने के लिए आपको क्या करना होगा कि मैप देखना होगा, और मैप देखना है आपको तो आपके सामने ये मैप है, इसमें जो जो आपको पूछा है, जैसे भूमध्य सागर, तो आप देखिए कि ये क्या है, ये भूमध्य सागर है। भूमध्य सागर के बाद दूसरे नंबर पे कौन सा आ गया, ये एक नंबर हो गया, और ये दूसरा ब्लैक सी, ये दो नंबर हो गया। तीसरा क्या है कि आपको पूछ रहा है कि रेड सी, ठीक है, कैस्पियन सी, तो आपको देख लेना है कि कौन सा पूछ रहा है, तो कैस्पियन सी, ये कैस्पियन सी हो गया। उसके बाद अरब सागर, ये अरेबियन सी हो गया। तो एक दो तीन और ये क्या हो गया चार। ऐसे ही क्या है कि विश्व में जो अनेक सागर हैं उनके बारे में भी हम देख सकते हैं कि जैसे यहाँ से क्या है कि आपको पैसिफिक ओशियन दिख रहा है, यहाँ पर क्या है कि कैरेबियन सी दिख रहा है, इधर अटलांटिक ओशियन, ये साउथ अटलांटिक है, ये नॉर्थ अटलांटिक है, फिर यहाँ नॉर्थ सी दिख रहा है, फिर यहाँ भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी है, फिर रेड सी है, ब्लैक सी है, कैस्पियन सी है, अरेबियन सी है, बे ऑफ बंगाल है, साउथ चाइना सी है, और फिर इधर आएंगे तो आपको सी ऑफ जापान मिलेगा। तो इस बार इन चार के बारे में दिया, अगली बार किसी और के बारे में देगा। तो क्या करिए कि वर्ल्ड मैप पे जितने भी क्या है बड़े सागरी क्षेत्र हैं उनको एक बार लोकेट कर लीजिए, ध्यान से ऑब्जर्व कर लीजिए, जब भी प्रश्न आएगा उत्तर आप दे सकते हैं। तो इससे संबंधित ये कुछ प्रमुख तथ्य थे। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। एक तरफ नदी दे रहा है और दूसरी तरफ इसका निकास कहाँ होता है इसके बारे में पूछ रहा है, ठीक है। पहला कह रहा है कि लीना नदी, और पूछ रहा है कि लीना नदी का निकास निम्नलिखित में से कहाँ होता है। दूसरी आमूर नदी, तीसरी टिग्रिस और चौथी माही। तो एक इंडियन, ये कहाँ से संबंधित है? ये भारत से संबंधित है, माही नदी। और आप माही नदी को जानते होंगे कि माही नदी क्या है कि एमपी से निकलती है। ये कहाँ से निकलती है? एमपी से, और यहाँ से आगे बढ़ेगी और फिर क्या है कि ये राजस्थान और उसके बाद गुजरात होते हुए कहाँ इसका निकास होता है, तो यहाँ पर खंभात की खाड़ी में, खंभात की खाड़ी में, ठीक है। और ये कहाँ आपको दिखेगा? तो ये आपको अरेबियन सी में दिखेगा, ये अरब सागर में दिखेगा। तो ऐसे क्या करना है कि ये आपको ऐसे देखना पड़ेगा। जैसे क्या है कि ये विश्व के अलग-अलग क्षेत्रों में प्रवाहित होने वाली नदियां हैं जिनके निकास क्षेत्र के बारे में दिया जा रहा है। अब देखिए जैसे लीना है, अब इसको समझने के लिए क्या है कि जब अलग-अलग कंटिनेंट वाइज विभिन्न नदियों का मैप आप देखते हैं तो उसी दौरान क्या है कि एक नदी को जब आप देखेंगे तो उसके साथ क्या है कि जो अन्य नदियों का अपवाह क्षेत्र है उनको भी देख लीजिए। और कैसे देखना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे देखिए ये हम आमूर नदी के बारे में देख रहे हैं कि आमूर नदी ये कहाँ से निकल रही है और कैसे ये आगे बढ़ रही है और फिर क्या है कि कहाँ पर इसका निकास हो रहा है, ये आपको देख लेना है, ठीक है। ऐसे ही क्या है कि अगर दूसरी नदी जैसे बात करें टिग्रिस, तो देखिए टिग्रिस ये आ रही है और ये नदी ऐसे आते हुए पर्शियन गल्फ में प्रवेश कर जा रही है। तो ये क्या है कि आप देख सकते हैं कि नदी कहाँ से निकल रही है और कहाँ प्रवेश कर रही है। फिर अगर हम बात करें लीना नदी, तो देखिए लीना ये नदी है, तो ये कहाँ प्रवेश कर रही है। महत्वपूर्ण तथ्य नहीं है, आपको क्या है कि मैप पे अलग-अलग जो कंटिनेंट है वहाँ की जो महत्वपूर्ण नदियाँ हैं उनको अच्छे से देखना है, वो कहाँ से निकल रही है, कहीं ऐसा तो नहीं इन्हीं दो देशों के बीच में सीमा रेखा निर्धारित कर रही है। अगर वो किसी महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा को काट रही है, जैसे अगर माही नदी को आप देखेंगे तो आप एक बार आपके लिए प्रश्न आप देखिएगा कि ये किसी महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा को काटती है, तो आप ये सारे प्रश्न क्या है बन सकते हैं। इसी में क्या है कि जैसे आप देखेंगे कोई ऐसी नदी होगी कि वो किसी झील से निकल रही होगी, कोई ऐसी होगी कि किसी पर्वतीय क्षेत्र से निकल रही होगी, कोई पहले से किसी नदी से निकल रही होगी। तो ये सारी चीज़ें आपको ऑब्जर्व करना है, ठीक है। अब इसी के संदर्भ में क्या है कि विश्व में जो विभिन्न नदियां हैं उनका एक आउटलाइन क्या करिए, मैप पर लोकेट कर लीजिए और जो महत्वपूर्ण नदियां हैं उनके नाम लिखिए, उनसे संबंधित जो तथ्य हो सकते हैं उनको नोट डाउन कर लीजिए। अब देखिए अगला प्रश्न है, करीबाबाद, करीबा जो डैम है वो किस नदी पर है? काफ्यू नदी, जाम्बेजी नदी, चम्बेसी नदी, कंबोपो नदी। तो ये क्या है कि ये चाम्बेजी जो जाम्बेजी नदी है उसी पर ये अवस्थित है। जाम्बेजी नदी कहाँ आपको मिलेगी? तो ये आपको देखना पड़ेगा कि आखिर जाम्बेजी नदी किस कंटिनेंट में है। तो जब आप अलग-अलग कंटिनेंट का अध्ययन किए रहेंगे तभी आप ऐसे प्रश्न हल कर पाएंगे। जैसे ये देखिए, यहाँ जब आप देखेंगे तो क्या है कि आपको मिलेगा कि अफ्रीका महाद्वीप के अलग कौन सा देश है, तो यहाँ जाम्बिया है, इधर जिम्बाब्वे है, और यहीं पर क्या है कि आपको जम्बा जाम्बेजी नदी दिखेगी और ये मोजाम्बिक चैनल में क्या है इसका निकास हो रहा है। और यहाँ से क्या है कि मूल रूप से ये जब आप देखेंगे तो ये दो जो जाम्बिया है, जिम्बाब्वे है, इसके बीच में सीमा निर्धारण का भी कार्य करती है। ठीक है, तो ऐसे आप देख सकते हैं। तो ये आपका उत्तर हुआ। इसी में क्या है कि जैसे डैम की बात करें कि करीबा डैम कहाँ है, तो इसको भी आप देख सकते हैं। जैसे हमने india में बताया था कि किसी भी आउटलाइन मैप पे जो वहाँ अवस्थित प्रमुख बड़े डैम हैं, और डैम में भी ये देखिए कि वो किस उद्देश्य से निर्मित किया गया है, तो आप नोट कर लीजिए। जैसे करीबा डैम है, जैसे हमने वहाँ बताया था कि भारत के जो महत्वपूर्ण डैम थे उनके बारे में आपको नोट करना है। तो ये इससे संबंधित कुछ बातें हैं। इसी में क्या है कि अगर हम बोलें कि अफ्रीका महाद्वीप के और कौन से महत्वपूर्ण बांध हैं, तो अफ्रीका में दो महत्वपूर्ण बांध आपको याद रखने हैं। पहला अस्वान बांध, ये कहाँ मिलेगा? मिस्र में। ये नील नदी पर अवस्थित है और यह अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा बांध है। दूसरा केजी बांध, ये नाइजर नदी पर क्या है, निर्मित है। तो इससे संबंधित क्या है, ये कुछ प्रमुख बातें थीं। अगला प्रश्न ले लेते हैं। प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। एक तरफ दे रहा है पोत निर्माण केंद्र, और ये कहाँ के पोत निर्माण केंद्र है? ये संयुक्त राज्य अमेरिका के हैं। दूसरी तरफ उससे संबंधित राज्य, यानी ये जो पोत निर्माण केंद्र है ये यूएसए के किस राज्य में अवस्थित है। पहला ह्यूस्टन, तो ये टेक्सास में। दूसरा स्पैरोज पॉइंट, ये मैरीलैंड में। और तीसरा न्यू ऑरलियंस, ये कहाँ, लुसियाना में। और चौथा दे, दे रहा है कैमडेन, कैमडेन फ्लोरिडा। तो देखिए इसमें क्या है कि ये ऊपर के तीन तो सही है, लेकिन ये गलत नहीं, क्योंकि जो कैमडन है ये न्यू जर्सी में अवस्थित है। और इसको मैप पे अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पर न्यू जर्सी है, ठीक है, और यहीं पर क्या है कि कैमडन अवस्थित है। और ऐसे प्रश्न को आपको ऐसे देखना है कि जो भी ये होंगे प्लेस, ये कहाँ अवस्थित होंगे, ये तटीय क्षेत्र में अवस्थित होंगे। क्यों? क्योंकि ये क्या है कि पोत निर्माण केंद्र है, ये वहीं बनाए जाएंगे जहां इनका टेस्ट किया जा सके। तो ये क्या है कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका के तटीय क्षेत्र हैं या जो तटीय राज्य हैं वहीं पर ये मिलेंगे। जैसे आपको देखना क्या है कि जैसे इसमें किस किस स्टेट की बात हुई है, टेक्सास की बात हुई है, तो टेक्सास आपको ये राज्य मिलेगा टेक्सास, ठीक है, दूसरा राज्य कौन सा है? मैरीलैंड। तो फिर मैरीलैंड आपको देख लेना है कि आखिर मैरीलैंड कहाँ है। फिर आपको कैमडेन और दूसरा है लुसियाना। तो ये क्या है कि ये सारे, जैसे ये लुसियाना आपको दिख रहा है, तो ये सारे कहाँ दिखेंगे? ये आपको तटीय क्षेत्र में दिखेंगे। तो ये इससे संबंधित प्रश्न था। अगला प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप को एक दीर्घकालिक अवधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को क्या बोलते हैं? डेमोग्राफिक ट्रांजिशन यानी जननांकी संक्रमण, पॉपुलेशन यानी जनसंख्या विस्फोट एक्सप्लोजन, या जनसांख्यिकी या जननांकिकी गत्यात्मकता या जननांकिकी रूपांतरण। तो क्या है कि इसको हम डेमोग्राफिक ट्रांजिशन बोलते हैं कि जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप क्या है कि अलग अलग समयों पर उसमें क्या परिवर्तन हो रहा है और उसके क्रमिक परिवर्तन को, तो इसको क्या है कि इसको हम जनसंख्या संक्रमण कहते हैं। और इसी से संबंधित क्या है कि डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल सिद्धांत भी दिया गया है। और इसमें क्या है कि इसमें चार चरण होते हैं और इस चरणों में क्या है कि जो जन्म दर होता है और जो मृत्यु दर होता है और जो कुल जनसंख्या है उसके बारे में बताया जाता है। जैसे अगर पहले चरण की बात करें तो इसमें क्या है कि जैसे एक ये बर्थ रेट है, ठीक है, ये जो लाइन है ये क्या है, ये जन्म दर है, और दूसरी जो ग्रीन कलर की है ये क्या है, ये मृत्यु दर है, ठीक है। और ये क्या है कि कुल जनसंख्या ग्रोथ है, यानी जनसंख्या कैसे बढ़ रही है इसके बारे में दिया गया है। अब देखिए इसी को अगर हमको पढ़ना है तो देखेंगे कि पहले चरण में क्या होता है कि मृत्यु दर और जन्म दर दोनों क्या होंगे, ये हाई होंगे, ये उच्च होंगे। अब जैसे इसके दूसरे चरण की बात करें तो इसमें क्या होगा कि जन्म दर तो उच्च होगा लेकिन मृत्यु दर जो डेथ रेट है उसमें गिरावट आएगी। देखिए इसमें क्या है कि बर्थ रेट तो ऊंचा है लेकिन मृत्यु दर में गिरावट आ रही है और इस कारण से क्या होगा कि जनसंख्या में तेजी से वृद्धि होगी। देखिए ये क्या हो रहा है, जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हो रही है। वहीं तीसरे में क्या होगा कि जन्म और मृत्यु दर दोनों में गिरावट देखी जाएगी। ये डिक्लाइंड ग्राफ आपको दिख रहा है। और इस दौरान क्या होगा कि जो जनसंख्या होगी वो स्थिर होगी और आगे बढ़ती हुई होगी। लेकिन वही जो चौथा स्टेट है उसमें क्या आप देखेंगे कि इसमें जो जनसंख्या है वो स्थिर हो जाती है और जनसंख्या का जो औसत आयु है वो अधिक होता है। तो इस तरह से क्या है कि ये जो आपका प्रश्न दिया गया था कि जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप को एक दीर्घकालिक अवधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को क्या बोलते हैं, तो इसको जननांकी संक्रमण बोलते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। यूपी के बारे में दे रहा है 2011 की भारत की जनगणना के अनुसार यूपी की जो लिटरेसी रेट है वो कितनी है, साक्षरता दर कितनी है, ये आपसे पूछ रहा है और दे रहा है कि 17.05 परसेंट, sixty eight point two one percent, sixty seven point six eight percent और 65.41 परसेंट, ये चार विकल्प दे रहा है और पूछ रहा है कि कौन सा विकल्प सही है। तो भारत में अगर यूपी की बात करें, वो भी सेंसस 2011 के अनुरूप, तो यूपी में क्या है कि सड़सठ दशमलव छः आठ क्या थी यहाँ की साक्षरता दर थी। अब इसी से संबंधित कुछ आंकड़ों की बात कर लें तो क्या है कि भारत में जो पंद्रहवीं आधिकारिक जनगणना हुई वो कब हुई थी, वो 2011 में हुई थी। तो ये प्रश्न पूछ सकता है कि सेंसस 2011 की जो जनगणना है वो कौन से नंबर की जनगणना है, तो ये पंद्रहवीं भारत की जनगणना है। और भारत में अगर बात करें तो वर्ष 2011 के अंतिम जनगणना के अनुसार क्या है कि यूपी की जो साक्षरता दर है वो सड़सठ दशमलव सात है, जो सिक्स एट हमने बोला, जो आपके विकल्प में दिया गया है कि सड़सठ दशमलव छः आठ, तो उसी को ये हम कह दे रहे हैं। ये क्या है कि ये साक्षरता दर है। और इसमें अगर पुरुष और महिला की बात करें तो ये भी अलग-अलग है। और अब बात कर लें कि हमारे देश भारत की कुल साक्षरता दर क्या है, तो ये भी आपको जानना पड़ेगा। पुरुषों के लिए क्या साक्षरता दर है और महिलाओं के लिए, इसको भी एक बार आप देख लीजिए। और भारत में जो विभिन्न राज्य हैं उन राज्यों में सबसे अधिक साक्षरता दर किसकी है, तो उसमें क्या है कि केरल नंबर वन पे है और सबसे नीचे कौन सा राज्य है तो वो आपका बिहार है। ठीक है, तो इस तरह से क्या है कि टॉप जो थ्री होंगे जिनकी लिटरेसी रेट सबसे अधिक है उनको आप देख लीजिए, और जो सबसे बॉटम से हैं उनको देख लीजिए, जैसे बिहार, अरुणाचल प्रदेश और राजस्थान, ये सबसे नीचे हैं। और भारत में जैन जो समुदाय है उसकी जो लिटरेसी रेट है वो अन्य समुदायों की अपेक्षा सबसे अधिक है। तो ये हमने देख लिया। और ऐसे ही क्या है कि भारत में जो विभिन्न राज्य हैं इनके बारे में आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर केरल है, फिर लक्षद्वीप, मिजोरम, गोवा, और नीचे आप देखेंगे बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, झारखंड। तो ये सबसे नीचे बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान और झारखंड, ये आपको देखने हैं। और शुरू के जो क्या है, जो राज्य हैं जो लिटरेसी रेट में सबसे अच्छे पायदान पे, उनको आप याद कर लीजिए। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। कह रहा है वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित आंकड़ों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, यूपी के जो विभिन्न आंकड़े हैं उनके बारे में पूछ रहा है और दे रहा है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। जैसे प्रति वर्ग किलोमीटर जो घनत्व है वो यूपी का कितना है, आठ सौ उनतीस है। दूसरा, उत्तर प्रदेश की 2001 से 2011 के बीच में इस दशक में यानी 10 वर्षों में जो जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि हुई वो कितनी हुई, 50। ये थोड़ा सा आपका क्या है, सेटिंग गड़बड़ हो गया। ठीक है, ये क्या है, ये कुछ ऐसे है 20.23। और जो महिला साक्षरता दर है वो कितनी है, 57.18। और कह रहा है कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का जो प्रतिशत भाग है वो 18.5 है। तो ये क्या है, ये गलत है। तो आपका उत्तर क्या हुआ, ए। और ये कितना होना चाहिए, ये है 16.51 परसेंट, यानी कुल जो भारत की जनसंख्या है उस भारत की जनसंख्या में यूपी की जनसंख्या का जो प्रतिशत भाग है वो कितना है, वो सोलह दशमलव पाँच एक है। यही आपको बताना था। अब ऐसे ही क्या है कि यूपी के विभिन्न जो आंकड़े हैं, जैसे जनसंख्या से संबंधित जो प्रमुख आंकड़े हैं, जैसे यूपी की जनसंख्या क्या है, देश की कुल जनसंख्या में यूपी का भाग कितना है, पुरुषों का प्रतिशत, महिलाओं का प्रतिशत, जो ग्रामीण जनसंख्या है वो कितनी है, शहरी जनसंख्या कितनी है, और सर्वाधिक जनसंख्या वाले ज़िले कौन है, जैसे प्रयागराज, मुरादाबाद और गाजियाबाद, ये टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट हैं हाईएस्ट पॉपुलेशन वाले। और जो सबसे कम जनसंख्या वाले ज़िले हैं उनमें महोबा, चित्रकूट और हमीरपुर। तो ऐसे क्या करिए कि आप नोट कर लीजिए जो महत्वपूर्ण तथ्य हो सकते हैं। जैसे अगर साक्षरता दर के बारे में बात करें तो यूपी की साक्षरता कितनी है, उसमें पुरुषों की और महिलाओं की साक्षरता कितनी है, और औसत साक्षरता में कितनी वृद्धि हुई है। और फिर आप देख लीजिए कि जो टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट हैं जो यूपी में सबसे अधिक साक्षरता दर वाले हैं। जैसे अगर हम बात करें तो गौतम बुद्ध नगर, दूसरा कानपुर नगर और तीसरा औरैया। ये क्या है, यूपी के सर्वाधिक साक्षर जिले हैं। ऐसे ही क्या है कि सबसे कम साक्षरता वाले जिले कौन से हैं, तो पहले नंबर पे श्रावस्ती है, दूसरे पे बहराइच है, तीसरे पे बलरामपुर है। ऐसे ही करना है आपको जनसंख्या घनत्व, पॉपुलेशन डेंसिटी कि कितनी है यूपी की, और इसमें भी जो टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट हैं, जो जो सबसे ऊपर यानी सबसे अधिक जन घनत्व वाले जो जिले हैं, जैसे गाजियाबाद, वाराणसी, लखनऊ, और सबसे कम वाले में ललितपुर, सोनभद्र और हमीरपुर। और ऐसे ही दस की वृद्धि को भी आप देख सकते हैं। तो ये क्या है कि विभिन्न जो यूपी से संबंधित जो आंकड़े हैं उनको आप देख सकते हैं। और ये क्या है कि पूरे भारत में जो अलग-अलग राज्यों का जो प्रतिशत है वो आपको दिखाया गया है कि किस राज्य का कितना प्रतिशत है, और यूपी इनमें सबसे अधिक है, यानी यूपी का जो प्रतिशत भाग है जनसंख्या में वो सबसे अधिक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या सबसे अधिक है? दे रहा महाराष्ट्र, बिहार, गुजरात और यूपी। ठीक है, अब आपको देखना है कि आखिर इसमें कौन से है। तो आप पहले से ही जानते हैं कि यूपी की जनसंख्या इन राज्यों में सबसे अधिक है, और इनको आप देख सकते हैं आंकड़ों के अनुसार सेंसस में जाएंगे तो जो हमारा सेंसस है उसमें आप देखिए कि जो विभिन्न राज्य हैं उनका क्या है कि जो जनसंख्या का क्रम है वो क्या है, उनको आप नोट कर लीजिए। अब अगला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन, भारत की जनगणना हर दस वर्ष पर की जाती है। दूसरा कह रहा है कि दस वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रहती है। ठीक है, दो कथन दिए गए हैं और इसी में पूछ रहा है कि आपको बताना है कि दोनों में से कौन से सही हैं, और अगर दोनों सही हैं तो क्या दूसरा कथन पहले की व्याख्या कर रहा है। तो पहला तो सही है, भारत में प्रत्येक दस वर्ष के बाद क्या है, जनगणना कराई जाती है। लेकिन यह है कि दस वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रही है। तो देखिए ऐसा नहीं है, जनसंख्या में लगातार परिवर्तन होते रहे। वर्ष 1921 के बाद जनसंख्या में लगातार परिवर्तन हुए हैं, या तो घटी है या तो बढ़ी है, और अमूमन सामान्यतः देखेंगे तो जनसंख्या लगातार बढ़ी ही है। तो इस आधार पे क्या है कि पहला और दूसरा सही है, लेकिन क्या है कि ये पहला सही हो गया, दूसरा गलत हो गया, तो ए सही है और आर गलत है, तो सी क्या हो गया आपका सही विकल्प हो गया। और इसी से संबंधित जो विभिन्न आंकड़े दिए गए हैं कि भारत में क्या है कि प्रत्येक दस वर्ष के बाद जनगणना करा दी जाती है और जनसंख्या में क्या है कि जनसंख्या लगातार बढ़ती रही है।
तो ये उत्तर हो गया। और भारत की जो पहली जनगणना हुई थी वो 1872 में हुई थी और इस किसके शासनकाल में, तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी। लेकिन अगर नियमित जनगणना की बात करें तो ये 1881 से शुरू हो गई और तभी से क्या है कि प्रत्येक दस वर्ष बाद भारत में ये जनगणना कराई जाती है। तो इस तरह से ये प्रश्न था। अब देख लेते हैं जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किसने जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, यानी कह रहा है कि किसमें इन इन चार राज्यों में से किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो आप देखेंगे कि जो यूपी है, यूपी में जो जनसंख्या घनत्व है वो बिहार से भी पश्चिम बंगाल और केरल तीनों में सबसे कम है। तो उत्तर क्या हो गया आपका, यूपी। अब इसी से संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य देख लें तो बिहार में क्या है कि जनघनत्व सबसे अधिक है, ये क्या है 1106 है। पश्चिम बंगाल में 1028 है, केरल में 860 है और यूपी में आप देखेंगे तो 829 है। तो इस आधार पर इन चार राज्यों में सबसे कम जनघनत्व यूपी में है। अब बात कर लेते हैं कि जो भारत के विभिन्न राज्य हैं इनके जो टॉप क्या है, जो पॉपुलेशन डेंसिटी वाले राज्य हैं वो कौन से हैं। तो उसमें आप देखेंगे तो भारत में अगर बात करेंगे तो दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी, दमन दीव, और ऐसे ही क्या करना है कि नीचे से आपको देख लेना है तो टॉप फाइव और वो टॉप से और बॉटम से टॉप थ्री, तो इस आधार पर आपको उत्तर मिल जाएगा। अगला प्रश्न है वर्ष 2011 की भारत की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया था, ठीक है, अवर फ्यूचर अवर कंट्री, दूसरा है our country our census, C है people of India our census और डी है अवर सेंसस अवर फ्यूचर। तो ये क्या है, जो डी में दिया गया विकल्प है अवर सेंसस अवर फ्यूचर, तो ये क्या हुआ, ये इसका सही उत्तर हुआ। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ठीक है, कह रहा है कि निम्नलिखित राज्यों को वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उनके नगरीकरण के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए और राज्यों के नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर का चयन कीजिए। राज्य कौन से हैं, केरल, मिजोरम, गोवा और तमिलनाडु। कह रहा है कि इनके क्या है, नगरीकरण के आधार पर इनको व्यवस्थित कीजिए। तो ये तो आपको देखना पड़ेगा कि किस राज्य में नगरीकरण का प्रतिशत कितना था, यानी कि किस स्तर पे वहाँ नगरीकरण हुआ। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो गोवा में सबसे अधिक नगरीकरण हुआ है, उसके बाद मिजोरम में हुआ है, फिर तमिलनाडु में हुआ है और फिर केरल में हुआ है। तो ये इनका क्या हो जाएगा, ये इनका क्रम हो जाएगा। तो इस आधार पर आप दे सकते हैं उत्तर। अगला प्रश्न है, कह रहा है कथन ए, भारत में सन 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई है। दूसरा कह रहा है कि भारत में मोबाइल संप्रेषण के क्षेत्र में क्रांति हो रही है। ये दो स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं, ठीक है। और आपसे पूछा जा रहा है कि पहले तो ये चेक करिए कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो पहला स्टेटमेंट तो सही है, भारत में 2001 के बाद शहरीकरण बहुत तेज़ी से बढ़ा है और भारत में क्या है कि मोबाइल कल्चर भी बहुत तेज़ी से विकसित हुआ है। तो दोनों कथन सही हैं, लेकिन क्या है कि ये इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका विकल्प बी, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार 10 लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरीय समूह नहीं है? देरा हरियाणा, जम्मू कश्मीर, उड़ीसा और झारखंड। ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा जो नाम दिया गया है ये 10 लाख वाली जनसंख्या वाला नहीं है और ये आपको चुनना है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो उड़ीसा है यहाँ की जनसंख्या 10 लाख से कम है और इसमें भी अगर भारत में बात करेंगे तो लगभग भारत में तिरपन ऐसे नगर हैं जिनकी जनसंख्या 10 लाख या उससे अधिक है। और अगर यूपी की बात करें तो यूपी में लगभग सात ऐसे नगर हैं जिनकी जनसंख्या 10 लाख या उनसे अधिक है। ये प्रश्न पहले ही हम हल कर चुके हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कह रहा है भारत की वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय युग्मों में से किसमें क्या हुई, दर्ज हुई, ठीक है। अब कह रहा है कोलकाता और दिल्ली, दूसरा दिल्ली और बेंगलुरु, सी मुंबई और कोलकाता और डी मुंबई और दिल्ली। तो आप देखेंगे कि जो मुंबई और दिल्ली है इस युग्म में, इस पेयर में सबसे अधिक जनसंख्या दर्ज की गई है। तो ये आपका उत्तर था। और इसमें भी क्या है कि भारत के जो चार महानगर हैं अगर उनकी जनसंख्या को हम देखें तो मुंबई नंबर वन पे है, दूसरे पे दिल्ली है, तीसरे पे कलकत्ता है और चौथे पे बेंगलुरु है। तो इस तरह से क्या है कि ये आपका उत्तर था। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, ठीक है, ये आपको बताना है। और इसमें क्या है कि जो आयोग था वो इस प्रश्न का उत्तर जब दिया तो फिर विवाद क्या हुआ, डिस्प्यूट हो गया, विवाद हो गया, ये कोर्ट में मामला चला गया। तो इसमें अगर आप देखेंगे कि जो प्रतिशत है वो सत्रह दशमलव पाँच है, यानी भारत की जो जनगणना है उसके अनुसार भारत की जो जनसंख्या है वो विश्व की जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है, यानी साढ़े सत्रह प्रतिशत है। और इस तरह का इसमें कोई विकल्प नहीं है, लेकिन क्या है कि ये 17.31 जो है वो इसके नियरेस्ट है, तो उत्तर इसके आधार पर ए होना चाहिए। तो इस तरह से क्या है कि ये आपका प्रश्न था। तो आज हमने क्या है कि UP RO ARO के वर्ष 2016 के जो प्रश्न थे, जिसमें कि विश्व एवं भारत का भूगोल, प्राकृतिक संसाधन और जनसंख्या और नगरीकरण के जो प्रश्न थे उनकी चर्चा कर ली। इसके बाद क्या है कि जो अन्य बचे हुए प्रश्न पत्र होंगे उनकी भी चर्चा अगले सेशन में हम कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही, आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।